Hello everyone, welcome and welcome back to my channel Mercy Singh. तो आज का वीडियो आप सभी के लिए मैंने ऑफिशियल वेबसाइट से ये सारा कुछ इन्फॉर्मेशन कलेक्ट किया है, तो प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
COTTON University में अगर आप एच एस एडमिशन के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो अलग से मेरे चैनल पे वीडियो मिल जाएगा। पर आज हम बात करेंगे COTTON University 2024-25 सेशन का UG Admission के बारे में। तो अभी आप लोगों के लिए यहाँ पे एक नोटिफिकेशन दिखेगा, अगर आप यहाँ पे क्लिक करते हो under graduate programme BSc, BA, BCA, तो यहाँ पे तीन ही कोर्स यहाँ पे आप कर सकते हो। मतलब जो प्रोग्राम्स अवेलेबल है अभी, बीएससी कर सकते हो, बीए कर सकते हो और बीसीए कर सकते हो। पहले तो बहुत टाइम के लिए आप लोगों को वेट करना पड़ा एचएस रिजल्ट के लिए, तो अभी एचएस रिजल्ट आउट हो चुका है, तो अभी आप लोग COTTON University में UG Admission के लिए एलिजिबल होते हो। तो जो लोग एचएस 10+2 पास नहीं किए थे तो तब तक के लिए आप लोग के लिए मुश्किल था, पर अभी आप लोगों के लिए एक चांस है कि COTTON University में आप एडमिशन ले सकते हो। CUET UG आपको देना पड़ेगा, ये फर्स्ट एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहेगा। तो जो लोगों ने CUET UG score किया है, आ, मतलब एग्जामिनेशन दिया है, तो उनके स्कोर के बेसिस पे प्लस एच एस 10+2 का मार्क्स भी यहाँ पे मैटर करेगा, तो दोनों मिला के आप लोगों का एडमिशन होगा। तो यूजी का जो यहाँ पे नोटिफिकेशन आया डाउनलोड करके आप देखिएगा कि Cotton University would be admitting students into UG programs in the ratio of 40% of total seats for each subject based on CUET score and 60% of total seats for each subject based on the marks secured in HS या फिर 10+2। तो COTTON University जो यूजी प्रोग्राम्स में एडमिशन के लिए अपने स्टूडेंट्स को कहा है कि 40% सीट हम उन सब्जेक्ट के लिए रखे हैं जो CUET स्कोर के बेसिस पे हम एडमिशन कराएंगे, और जो 60% ऑफ सीट है वो हम एडमिशन कराएंगे उन स्टूडेंट्स को जिनका आ, मतलब ये सारे सब्जेक्ट्स में एच एस स्कोर अच्छा आया है। तो देखो दो यहाँ पे डिवाइड कर दिया गया है, दो रेशियो रखा गया है एडमिशन में, 40% 60%। 40% लेगा CUET स्कोर से, 60% लेगा 10+2 से। तो आप लोगों को टेंशन की कोई बात नहीं, अगर आपने एच एस में अच्छा स्कोर किया किसी एक सब्जेक्ट में और CUET में उसमें अच्छा मार्क्स नहीं है पर बाकी दो सब्जेक्ट में अच्छा है, तो आप ऐसे भी करके एडमिशन मिल सकता है आपको। अगर बहुत लो स्कोर किए हो तो भी आप टेंशन मत लो, कुछ ना कुछ तो चांसेस रहेगा इस बार, क्योंकि सारा कुछ आपका एच एस के मेरिट बेसिस पे नहीं होगा, CUET स्कोर के बेसिस पे भी यहाँ पे एडमिशन होगा। तो अभी एचएस रिज़ल्ट आउट होने के बाद से COTTON University के तरफ से बहुत कुछ नोटिफिकेशन आना बाकी है और बहुत जल्द आएगा। आप लोगों को सिर्फ COTTON University के ऑफिशियल वेबसाइट में फ्रिक्वेंटली चेक करते रहना है कि कब क्या आता है, आपको अलर्ट रहना है, नहीं तो आपके हाथों से ये चांस मिस हो जा सकता है। तो पहले आप लोगों को ध्यान में रखना है ये बात है, नहीं तो बाद में रिग्रेट भी हो सकता है। तो आज के लिए इतना ही। आई होप आप लोगों को अच्छा लगा वीडियो। अगर कुछ समझ नहीं आ रहा है तो आप लोग मुझे comment करके पूछ सकते हो, तो मैं नेक्स्ट वीडियो में आंसर करूँगी। आज के लिए इतना ही, bye bye, thank you so much for watching.